आप लोग टीवी तो जरूर देखते होंगे, तो आपने TRP का भी जिक्र सुना होगा। क्या है ये TRP? टीवी चैनल्स क्यों चाहते हैं हमारा TRP ज़्यादा आए? आखिर TRP से क्या फ़ायदा होता है टीवी चैनल्स को? दोस्तों, मैं बताऊंगा इस वीडियो में TRP से जुड़ी वो सारी बातें जो शायद आप नहीं जानते हैं। नमस्कार, मैं हूं मनीष पांडे और आप देख रहे हैं taknik tv. क्या मतलब होता है TRP का? TRP का मतलब होता है telivision rating point. TRP से हम पता लगाते हैं कि कौन सा चैनल सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और कौन सा टेलीविज़न शो सबसे ज़्यादा पसंद किया जा रहा है और कौन सा शो फ्लॉप हो रहा है। कोई चैनल TRP में किस नंबर पर है, ये पता लगाने के लिए भारत सरकार के सूचना और प्रसारण मंत्रालय के दिशा निर्देशों के तहत साल 2010 में एक नई एजेंसी बनाई गई। इस नई एजेंसी का नाम है ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल यानी BARC. ये TRP मापने की भारत की एकमात्र एजेंसी है। कैसे पता चलता है ये TRP? जब आप किसी चैनल को देखते हैं तो TRP बढ़ती है। चैनल की रेटिंग पता करने के लिए BARC ने देश भर में लगभग 44,000 पीपल मीटर लगा रखे हैं अलग अलग राज्यों में। ऑडियो वाटर मार्किंग टेक्नोलॉजी से BARC पता लगा लेता है कि कोई इंसान किसी चैनल को कितनी देर देख रहा है। इससे पूरे देश भर का डेटा नहीं मिलता है, सिर्फ लगभग 1,80,000 लोगों का ही डेटा मिलता है और इसी डेटा से चैनल की TRP कितनी है पता चलता है। TRP से टीवी चैनल्स कैसे कमाते हैं? टीवी चैनल्स की कमाई पूरी तरह से TRP पे निर्भर होती है। टीवी चैनल्स की कमाई का 90% हिस्सा ऐड यानी विज्ञापन से मिलता है। इन ऐड को दिखाने का हर टीवी चैनल्स का अलग अलग रेट होता है। ये रेट इस बात से भी तय होता है कि किसी चैनल की TRP कितनी है। आप कैसे पता लगा सकते हैं कि किस चैनल की TRP कितनी है? दोस्तों, इसके लिए आपको BARC के वेबसाइट पे जाना होगा। TRP से जुड़ी सारी डेटा आपको वहां मिल जाएगी। TRP पे सवाल भी उठते रहे हैं क्योंकि लगभग 45,000 घरों के आंकड़े से ही पूरी TRP तय होती है। इस पे भरोसा कैसे किया जाए, तो ये जानकारी सटीक नहीं होती है। भारत में पीपल मीटर कहाँ लगाए गए हैं, इसकी भी जानकारी नहीं दी जाती है। हाल ही में TRP घोटाला का भी जिक्र हुआ, जिसमें republic tv का नाम सामने आया। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।